दोस्तों आपका स्वागत है SK Technology 30 चैनल में। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार राजस्व विभाग के अंतर्गत जो अमीन की वैकेंसी आई थी उसका ऑनलाइन एप्लीकेशन दोबारा से स्टार्ट कर दिया गया है। तो इसमें बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, किस कैंडिडेट को फिर से एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने हैं, क्या सभी कैंडिडेट को एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने हैं। तो इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस जानेंगे कौन कौन से कैंडिडेट को दोबारा से एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है और ये यहाँ पर दोबारा से ऑनलाइन एप्लीकेशन क्यों स्टार्ट किया गया, कंप्लीट प्रोसेस जानेंगे। साथ में यहाँ पर कैसे आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है, कंप्लीट प्रोसेस जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम वैकेंसी की डिटेल की बात कर लेते हैं। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा ये वैकेंसी यहाँ पर 2019 में आई थी। यहाँ पर इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर जो था यहाँ पर देख सकते हैं आपको जीरो तीन दो हज़ार उन्नीस है। और नोटिस की बात करें, जो नोटिस यहाँ पर जारी किया गया है यहाँ पर देख सकते हैं बाईस अप्रैल 2020 को नोटिस जारी किया गया है। राजस्व विभाग में जो बिहार के राजस्व विभाग में अमीन की वैकेंसी आई थी, अच्छी खासी वैकेंसी बारहवीं पास वालों के लिए इसका ये नोटिस है। तो यहाँ पर चलिए मैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो पहले वैकेंसी आई थी देख सकते हैं यहाँ तेईस दिसंबर 2019 से और 22 जनवरी 2020 के बीच में आपको ऑनलाइन आवेदन कराया गया था दोस्तों। लेकिन यहाँ पर फिर से इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट कर दिया गया। क्यों स्टार्ट किया गया तो दोस्तों मैं बता दूं, जब उस समय इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन आया था तो वहां पर एक ऑप्शन नहीं दिया गया था। कौन सा? यहाँ पर मल्टीपल डिसेबिलिटी कैंडिडेट, बहुत दिव्यांग का जो ऑप्शन था वहां पर नहीं उस समय दिया गया था, जिसके कारण यहाँ पर फिर से वो ऑप्शन दे दिया गया है और फिर से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट कर दिया गया। तो ऐसे कैंडिडेट जो बहुत दिव्यांग कैंडिडेट थे और उस समय इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म नहीं फिलअप कर पाए थे, केवल उन्हीं कैंडिडेट के लिए ये ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट किया गया है और केवल उन्हीं कैंडिडेट के लिए ये दोबारा से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है दोस्तों। और बाकी कैंडिडेट को यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म नहीं फिलअप करना है, उनका वही वाला एप्लीकेशन एक्सेप्ट किया जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार आपको ये क्लियर हो गया होगा कि किस कैंडिडेट को online application form fill up करना है। इसके अलावा दोस्तों मैं बता दूं, अगर आपने जब एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया था, जो विकलांग कैंडिडेट है उन्होंने भी जो एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर दिया था अगर, तो उनको भी दोबारा से फिलअप करने की जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं आपको बताया गया है परंतु आवेदन में उल्लेखित नहीं था। यहाँ पर देख सकते हैं विकलांग की किसी अन्य श्रेणी का चयन कर पूर्ण रूप से आवेदन भरे हैं उन्हें पुनः आवेदन भरने की आवश्यकता नहीं है। मतलब जो कैंडिडेट दिव्यांग कैंडिडेट थे और उन्होंने आवेदन कर दिया गया उनको भी आवेदन करने की जरूरत नहीं है। केवल जो कैंडिडेट यहाँ पर बहुत दिव्यांग कैंडिडेट थे अप्लाई नहीं किए थे उन्हीं कैंडिडेट को यहाँ पर अप्लाई करना है। इसके बाद दोस्तों अगर जो कैंडिडेट विकलांग थे उन्होंने अप्लाई कर दिया था तो उनको क्या करना है, उनको जो है सुधार के लिए यहाँ पर ऑप्शन आएगा। अभी जो है बाद में आपको एक डेट इसका आएगा करेक्शन के लिए, जिससे आप एडिट करके अपना जो है करेक्शन कर सकते हैं। कुछ भी गलती हुआ हो सभी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर करेक्शन का डेट दिया जाएगा, जिसमें आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म एडिट करके करेक्शन कर सकते हैं। तो अभी केवल उन्हीं कैंडिडेट को अप्लाई करना है जो मल्टीपल यहाँ पर बहुत दिव्यांग कैंडिडेट थे और एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप नहीं किए थे। चलिए अभी इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं योग्यता भी आपको बताया गया था, टेन प्लस टू था, बारहवीं पास था और सारी क्वालिफिकेशन जो भी थी उसी समय का यहाँ पर वही होगा दोस्तों। फिर से क्वालिफिकेशन और बाकी जो यहाँ पर क्राइटेरिया था उसमें चेंजेस नहीं किया गया है। चलिए इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन जो फिर से दोबारा स्टार्ट हुआ है, यहाँ पर 24 अप्रैल 2020 से स्टार्ट कर दिया गया और इसका लास्ट डेट जो अप्लाई करने का है 30 अप्रैल 2020 रखा गया। मतलब 24 से 30 के बीच में आपको इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप कर लेना है। इसके अलावा फीस पेमेंट की बात करें तो यहाँ पर 28 देख सकते हैं, यहाँ पर आपको फीस पेमेंट का डिटेल दिया गया है। फीस पेमेंट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं, नेट बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से मतलब ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो आप 2 मई 2020 तक पेमेंट कर सकते हैं। तो अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म नहीं किया था फिलअप, बहुत दिव्यांग कैंडिडेट जो थे तो उनके लिए अच्छा मौका यहाँ पर फिर से दिया गया है। अच्छी खासी वैकेंसी थी, आप इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन जरूर फिलअप कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो इसका सीबीटी एग्जाम की बात कर लेते हो तो यहाँ पर सीबीटी एग्जाम अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं है, अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन फिर से स्टार्ट किया गया है। इसके बाद आपको एक करेक्शन डेट भी दिया जाएगा, इसके बाद ही आपका कोई एग्जाम होगा। अभी इसका कोई नोटिस नहीं है तो आपको एग्जाम की टेंशन अभी नहीं लेना है। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कैसे आपको इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है और ये नोटिस जो है आपको कहां से मिलेगा और सभी डिटेल में बात कर लेते हैं। चलिए देख लेते हैं। इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए और कंप्लीट डिटेल के लिए आपको सबसे पहले इसके Official Website पर आना होगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहला जो ऑप्शन है, यहाँ से आप इसका कंप्लीट नोटिफिकेशन 2019 का जो नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा जो नोटिस अभी आपको मैंने दिखा है, यहाँ से देख सकते हैं सेकेंड नंबर से आप जो नोटिस जारी किया गया है यहाँ पर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। बाईस अप्रैल दो हज़ार बीस का नोटिस जारी किया गया है। इसके अलावा अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, डिसेबल मल्टीपल दिव्यांग कैंडिडेट थे और आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर थर्ड नंबर के ऑप्शन पे यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं कैसे आपको अप्लाई करना है, वो भी घर बैठे मोबाइल से, क्योंकि मोबाइल से अप्लाई करने में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पर सिंपली आपको अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे देख सकते हैं शो होगा, your device is not allowed to access this page. तो इसका भी यहाँ पर निवारण है कैसे आप मोबाइल में ओपन कर पाएंगे। तो सबसे पहले कौन सा ब्राउजर आपको यूज करना है, इसके लिए आपको CHROME BETA VERSION आपको ब्राउजर यूज करना है। क्रोम केवल नहीं यूज करना है, आपको प्ले स्टोर में जाना है और CHROME BETA VERSION आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद क्या करना है, आपको ओपन करके इस वेबसाइट पर आना है और यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर आप देखेंगे राइट साइड में तो यहाँ पर आपको थ्री डॉट का सिंबल दिखेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपके यहाँ पर नीचे आएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन मिलेगा डेस्कटॉप साइट। तो सिंपली आपको डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करते हैं देख सकते हैं आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, आपको सबसे पहले क्लिक here for registration पे क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन करना है। इसके बाद यहाँ पर लॉगिन करके आपको complete application form fill up करना है। इंपॉर्टेंट डेट आपको यहाँ पर फिर से बताया गया, देख सकते हैं। तो दोस्तों इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप करने का फॉर्म था वो ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, तो जाकर वो वीडियो देख लीजिए। इसके बाद का प्रोसेस आपको उस वीडियो में कंप्लीट मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट आउट तक कंप्लीट डिटेल मिल जाएगा। तो जाकर वो वीडियो देख लीजिए, आपको कंप्लीट डिटेल वहां से मिल जाएगी। इसलिए दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करिए, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसके अलावा आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।